नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारा YouTube channel NISHCHAY ACADEMY पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में 25 दिसंबर का जितना भी महत्वपूर्ण हमारा मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स बन सकता है उसको यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि ये वीडियो आपकी आने वाली सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। साथ ही दोस्तों, आज के इस वीडियो में जिला दर्शन के अंतर्गत हम अशोकनगर जो जिला है उसको डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की और सबसे पहले आज के मध्य प्रदेश के करंट अफेयर्स का पहला क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन दोस्तों हमारा यहाँ पर निकल कर आता है कि मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमि-, ट्रांसमिशन कंपनी के किस जिले में स्थित स्टेट लोड डिस्पैच सेंटर को राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कार से अलंकृत किया गया है। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है ऑप्शन डी, मध्य प्रदेश के जबलपुर में मध्य प्रदेश पावर ट्रांसमिशन कंपनी का जो स्टेट लोड डिस्पैच सेंटर है इसको राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कार से अलंकृत किया गया है, उससे सम्मानित इसको किया गया है। चलिए इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर देख लेते हैं। तो Jabalpur power transmission company Madhya Pradesh Transco के जबलपुर स्थित state load, load dispatch centre को राष्ट्रीय उत्कृष्टता पुरस्कार से अलंकृत किया गया है। यह सम्मान विश्व स्तरीय बुनियादी ढांचे, नवाचार करने, देश में सर्वप्रथम साइबर सिक्योरिटी मॉडल विकसित करने साहित्य अन्य मापदंडों में अग्रणी रहने की प्रशस्ति में यह आपको मिला है। देश के पावर सेक्टर का प्रतिष्ठित राष्ट्रीय लोड डिस्पैच सेंटर उत्कृष्टता पुरस्कार मिलने पर ऊर्जा मंत्री प्रद्युमन सिंह तोमर ने मध्य प्रदेश ट्रांसको की सराहना की है। तो यह अपने आप में यहाँ पर इंपॉर्टेंट बनता है, किसे मिला है? तो दोस्तों आपका जबलपुर को मिला है। ऑप्शन डी यहाँ पर हमारा राइट आंसर बन जाता है। तो चलिए दोस्तों, यह थी आपकी इससे जुड़ी जानकारी। दोस्तों यहाँ पर बात आई है जबलपुर की, तो इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आप याद रख सकते हैं। बात करें दोस्तों अगर जबलपुर की, तो इसको मध्य प्रदेश की न्यायिक राजधानी आपका कहा जाता है, क्योंकि जो मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट है उसकी स्थापना वर्ष 1956 में मध्य प्रदेश के जबलपुर में आपकी की गई थी। तो यह इंपॉर्टेंट यहाँ पर हमारे लिए बनता है। मध्य प्रदेश का हाई कोर्ट कहाँ पर है? जबलपुर में, और जबलपुर को न्यायिक, अ, राजधानी के नाम से आपका जाना जाता है। साथ ही दोस्तों जबलपुर को संगमरमर की नगरी, संगमरमर की नगरी भी दोस्तों जबलपुर को यहाँ पर कहा जाता है। मध्य प्रदेश की संस्कार राजधानी किसे कहा जाता है? तो दोस्तों वह भी आपका जबलपुर को कहा जाता है। जबलपुर में आपका धुआंधार जलप्रपात जो है जबलपुर में ही आपका स्थित है। बंदर कुंदनी आपको यहीं पर देखने को मिलेगा और यहीं पर लमेटा घाट आपको मिलेगा, जिसे कि यूनेस्को की विश्व धरोहर की संभावित सूची में शामिल किया गया है। तो ये जबलपुर से जुड़ी हुई कुछ एक्स्ट्रा जानकारी आपको याद रखनी होगी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि हाल ही में किस राज्य में 19 दिसंबर से 23 दिसंबर तक मध्य प्रदेश जन अभियान परिषद की पाँच दिवसीय संगोष्ठी का आयोजन किया गया? तो दोस्तों इसका आयोजन आपका भारत के तेलंगाना राज्य में हुआ था। ऑप्शन है यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। इससे जुड़ी जानकारी देख लेते हैं।
तो तेलंगाना राज्य में 19 दिसंबर से 23 दिसंबर तक मध्य प्रदेश जन अभियान परिषद के पाँच दिवसीय संगोष्ठी का आयोजन किया गया। बात करें दोस्तों जन अभियान परिषद की, तो इसका गठन 4 जुलाई 1997 को हुआ है। जन अभियान परिषद स्वयंसेवी संगठनों के लिए छाता संगठन है। यह स्वैच्छिक संगठनों को आवश्यक मार्गदर्शन एवं प्रशिक्षण प्रदान, निर्माण एवं शासन व जनता के बीच समन्वय का कार्य करता है। तो यह इंपॉर्टेंट यहाँ पर हमारे लिए बन जाता है कि यह जो मध्य प्रदेश जन अभियान परिषद है, इसकी स्थापना कब हुई थी? 4 जुलाई 1997 को इसकी स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि मध्य प्रदेश के किस जिले की छात्रा अनंता श्रीवास्तव द्वारा 25 दिसंबर 2022 यानी कि आज के दिन संसद भवन में अटल बिहारी वाजपेयी जी की जीवन गाथा पर व्याख्यान दिया जाएगा। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है मध्य प्रदेश के शहडोल जिले की अनंता श्रीवास्तव के द्वारा संसद भवन में अटल बिहारी वाजपेयी जी की जीवन गाथा पर व्याख्यान दिया जाएगा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर आपका बनता है अनंता श्रीवास्तव। इनका संबंध मध्य प्रदेश के शहडोल जिले से है। इनसे जुड़ी जानकारी यहाँ पर देख लेते हैं। तो केंद्रीय युवा और खेल मंत्रालय के अंतर्गत देश भर से प्रतिस्पर्धा के बाद 25 युवा वक्ताओं का चयन किया गया, जिसमें प्रथम स्थान पर शहडोल की बेटी अनंता श्रीवास्तव का नाम भी शामिल है और उनका चयन प्रथम वक्ता के तौर पर किया गया है। तो यह इंपॉर्टेंट यहाँ पर बनता है। दोस्तों आज है 25 दिसंबर और 25 दिसंबर को भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जन्म जयंती जो है, उनका जन्म दिवस है, उनकी जन्म जयंती आज मनाई जाती है। इसीलिए 5 दिसंबर को प्रतिवर्ष आपका सुशासन दिवस भी मनाया जाता है। तो अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि सुशासन दिवस प्रतिवर्ष कब मनाते हैं, तो दोस्तों 25 दिसंबर को मनाया जाता है। और 25 दिसंबर को क्यों? क्योंकि इसी दिन भारत के प्रधान पूर्व प्रधानमंत्री जिनका नाम है अटल बिहारी वाजपेयी, उनका जन्म हुआ था। तो यह अपने आप में यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। चलिए दोस्तों कल के करंट अफेयर्स का एक बार क्विक रिवीजन कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन था कि कौन सी राज्य सरकार खेत की मिट्टी का परीक्षण करने के लिए एम्बुलेंस प्रयोगशाला शुरू करने जा रही है, तो यह जो शुरुआत है हमारे मध्य प्रदेश राज्य सरकार के द्वारा की जा रही है। अगला क्वेश्चन हमने यहाँ पर देखा था कि 30 दिसंबर 2022 से 3 जनवरी 2023 तक मांडू महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जाएगा, तो मांडू धार में इसका आयोजन आपका किया जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर था कि देश का पहला कॉर्पोरेट हॉस्पिटल मध्य प्रदेश के किस शहर में खुल रहा है, तो इसकी स्थापना मध्य प्रदेश के भोपाल शहर में की जा रही है। ऑप्शन भी यहाँ पर हमारे लिए राइट आंसर बन जाता है। अगला क्वेश्चन था कि हाल ही में बयालीसवीं जूनियर नेशनल रोइंग चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश कौन से स्थान पर रहा है? तो दोस्तों इसमें मध्य प्रदेश जो है आपका दूसरे स्थान पर रहा था। ऑप्शन भी यहाँ पर हमारा राइट आंसर बनता है। कौन से स्थान पर रहा था दोस्तों? दूसरे स्थान पर रहा था। और इसका आयोजन कहाँ किया गया था? तो हैदराबाद में दोस्तों इसका आयोजन हुआ था। चलिए जिला दर्शन सीरीज के अंतर्गत आज का जिला हम डिस्कस कर लेते हैं। वह हमारा जिला है अशोकनगर जिला। तो इससे जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर आपके साथ साझा करेंगे। मैप में देख सकते हैं दोस्तों, यह जो है आपका अशोकनगर जिला है। तो चलिए इससे जुड़ी जानकारी को एक एक करके यहाँ पर हम डिस्कस कर लेते हैं। अशोकनगर जिले की बात करें तो यह जो है ग्वालियर संभाग के अंतर्गत आता है। अशोकनगर जिले का निर्माण या इसका गठन जो है 15 अगस्त 2003 को गुना जिले से अलग करके किया गया था। अशोकनगर को पूर्व में पछार के नाम से जाना जाता था। अशोकनगर जिले की सीमा भारत के एक अन्य राज्य उत्तर प्रदेश से आपकी लगती है। साथ ही दोस्तों सम्राट अशोक के नाम पर इस शहर या जिले का नाम अशोकनगर आपका पड़ा है। कुछ और जानकारी अशोकनगर से जुड़ी हुई देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपको एक चंदेरी जो है स्थल देखने को मिलेगा। एक स्थान है जिसका नाम है चंदेरी। उसकी जो स्थापना है यहाँ पर राजा कीर्तिपाल के द्वारा की गई थी, जो जो कि प्रतिहार वंश के एक शासक हुआ करते थे। इन्होंने इसकी स्थापना की थी तथा इसको अपनी राजधानी यहाँ पर बनाया था। चंदेरी का जो प्रसिद्ध किला है अशोकनगर जिले के चंदेरी तहसील में स्थित है और इसका निर्माण राजा नरेश कीर्तिपाल ने करवाया था। कीर्तिपाल के द्वारा इसका निर्माण करवाया जाता है। चंदेरी के किले में आपको नौखंडा महल, खूनी दरवाजा, हवा महल तथा जोहर कुंड आदि प्रमुख स्थल जो है आपको देखने को मिलेंगे। ऐसा माना जाता है कि चंदेरी के किले में स्थित जोहर कुंड में बाबर के आक्रमण के समय 800 राजपूत रानियों ने जोहर का जोहर यहाँ पर किया था। तो यह भी इंपॉर्टेंट यहाँ पर बनता है। अगला कुछ अगला कुछ फैक्ट देख लेते हैं। अशोक नगर का चंदेरी हाथ से बुनी हुई कलात्मक साड़ियों के लिए देश विदेश में प्रसिद्ध है। यानी कि चंदेरी की साड़ियाँ आपके यहीं पर, यानी कि अशोकनगर के चंदेरी से बिलोंग करती है। वहां की साड़ियों को चंदेरी की साड़ियां के नाम से जाना जाता है। मध्य प्रदेश देश का पहला एवं एकमात्र राज्य है जिसने चंदेरी साड़ी को पेटेंट कराया है। अशोकनगर जिला चंदेरी साड़ी के प्रसिद्ध के साथ साथ मखमल उद्योग के लिए भी जाना जाता है। कुछ और जानकारी इससे जुड़ी हुई देख लेते हैं। बैजू बावरा की समाधि दोस्तों आपको अशोकनगर में देखने को मिलेगी। करीला माता का जो मंदिर है वह भी आपका अशोकनगर में स्थित है। अशोकनगर के मुंगावली में प्रदेश की पहली खुली जेल नवजीवन शिविर आपकी स्थापित की गई थी। अशोकनगर जिले के चंदेरी नामक स्थान पर जोगेश्वरी देवी का मेला आपका लगता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि जोगेश्वरी देवी का मेला कहाँ लगता है तो दोस्तों अशोकनगर के चंदेरी में इसका आयोजन किया जाता है। अशोकनगर की ईसागढ़ तहसील में आनंदपुर साहिब नामक एक धार्मिक स्थल भी है और इसकी स्थापना 1939 में परमहंस दयाल जी के द्वारा की गई थी। कुछ और जानकारी अशोकनगर से जुड़ी हुई देख लेते हैं। तो अशोकनगर देश भर में बड़ी अनाज मंडी और शरबती गेहूं, गेहूं का एक प्रकार उसके लिए आपका जाना जाता है। अशोकनगर जिले में शैव संप्रदाय का चंदेल मठ भी आपका स्थित है और यहाँ पर कोशक महल भी स्थित है, जिसका निर्माण मोहम्मद खिलजी के द्वारा 1445 में करवाया गया था। चंदेरी स्थित कोशक महल को तावरी ए फरिश्ता के नाम से भी इसको जाना जाता है। चंदेरी के अंतिम बुंदेला शासक राजा मर्दन सिंह ने अठारह सौ सत्तावन के क्रांति में भाग भी लिया था। तो यह चंदेरी से जुड़ी जानकारी थी। कुछ और जानकारी देख लेते हैं। तो चंदेरी को जो है मालवा का प्रवेश द्वार भी आपका कहा जाता है। अशोकनगर जिले में बेतवा नदी पर जो है बेत अशोकनगर जिले से जो बहती है बेतवा नदी, वहां पर जो है आपकी राजघाट परियोजना भी स्थित है। उन्नीस सौ बहत्तर में बनी राजघाट परियोजना मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की एक संयुक्त परियोजना है। राजघाट परियोजना को माता तेलाबान लक्ष्मीबाई परियोजना के नाम से इसको जाना जाता है। अशोकनगर जिले से बेतवा नदी, पार्वती नदी, सिंध नदियां आदि आपके प्रवाहित होती है। अशोकनगर जिले से जुड़ी कुछ और महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर देख लेते हैं। तो बेतवा नदी अशोकनगर जिले के पूर्वी भाग में बहती है, जो कि सागर जिला एवं उत्तर प्रदेश के ललितपुर जिले को आपका विभक्त करती है। सिंध मुख्य नदी के रूप में पश्चिमी सीमा के साथ आपके यहाँ पर बह रही है। अशोकनगर जिले में आपको कोशक महल, चंदेरी का किला, रामनगर, रामनगर महल, बैजू बावरा की समाधि, ईसागढ़ और आनंदपुर आदि प्रमुख स्थल आपको यहीं पर देखने को मिलेंगे। चलिए दोस्तों, पिछले वीडियो में जो क्वेश्चन पूछा गया था उसको डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन था कि मध्य प्रदेश की सीमा का अधिकांश भाग किस राज्य से मिला हुआ है। तो दोस्तों राइट आंसर आपका बनता है मध्य प्रदेश सर्वाधिक सीमा उत्तर प्रदेश के साथ आपकी साझा करता है। किन लोगों ने राइट आंसर दिया? तो शालिनी मिश्रा, इनके द्वारा राइट आंसर दिया गया। इन्होंने बताया कि मध्य प्रदेश पांच राज्यों के साथ अपनी सीमा साझा करता है, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और गुजरात, और सबसे बड़ी सीमा उत्तर प्रदेश के साथ साझा करता है। मध्य प्रदेश के चौदह जिले उत्तर प्रदेश के साथ अपनी सीमा साझा करते हैं और सबसे छोटी सीमा गुजरात के साथ लगती है, जिनमें दो जिले झाबुआ और अलीराजपुर है। तो यह इंपॉर्टेंट बनता है। कुलदीप चौहान, इनके द्वारा भी राइट आंसर दिया गया। जाहिद खान, इन्होंने राइट आंसर दिया है। अभिषेक तिवारी, इन्होंने राइट आंसर दिया है। मनोज रावत, इनके द्वारा राइट आंसर दिया गया। अंतर अलावा, इन्होंने राइट आंसर दिया है। ऋचा लोधी, इनके द्वारा राइट आंसर दिया गया। वर्षा देहरिया, इन्होंने राइट आंसर दिया है और प्रमोद बाथम, इनके द्वारा राइट आंसर दिया गया। चलिए आज का क्वेश्चन जिसका जवाब आप सभी को कमेंट करके बताना है। क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश का एकमात्र यूनानी चिकित्सा महाविद्यालय कहाँ स्थित है? चार ऑप्शन है ग्वालियर, होशंगाबाद, बुरहानपुर या कांकेर। तो दोस्तों राइट आंसर इसका जो भी हो, जो भी सही जवाब हो, आप सभी को हमें कमेंट करके बताना है। तो दोस्तों यह था हमारे आज के मध्य प्रदेश के करंट अफेयर्स का सेशन।
सेशन अच्छा लगा हो तो वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके रखिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो इसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके और आप इसका लाभ उठा सके। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।